हेलो फ्रेंड शिवांगीज किचन व्यू में आपका बहुत बहुत स्वागत है और आज मैं आप लों के थार शेयर कर रही हूं कि किस तरीके से गाउं में मक्षन बनाते हैं या लसी बनाते हैं तो वीडियो पूरा देखिएगा और अगर अच्छा लगे तो इसे लाइक करे शेयर करें कमेंट करें सबस्क्राइब करें और साती साथ बेल आइकन प्रेस करें जिससे के आने वादे वीडियो की नोटकेशन आपको मिलती रहे तो चलिए शो करते हैं यहां पर हमने दही को मतने के लिए एक बरतन में डाल दिया है और अब हम इस दही को मतंगे तो यहां पर जैसे कि आप देख सकते हैं मठा बन रहा है लसी बन रहा है या जिसको छांच बोलते हैं वो बन रहा है और छांच अलग हो जाएगी और मख़न अलग हो जाएगा तो इसी तरीके से गाव में मख़न निकालते हैं और लसी या चांच बनाते हैं तो धीरे धीरे इसमें क्या हो जाएगा कि चांच अलग हो जाएगी और मख़न उपर आ जाएगा थोड़ा टाइम लगता है लेकिन बहुत ही टेस्टी बहुत ही हेल्थी चार्च और मखन बनके तैयार हो जाता है तो हम इसी प्रोसेस को करते रहेंगे जब तक कि हमारा मखन मत के उपर ना रहें और चार्च अलागा हो जाता है आपके देख सकते हैं यहां पर आपके पतीला गर्म पानी डाल दिया और अपर उसके बार ऐसे-स को मत लेगे जैसे पहले से मत रहें थे खाना झाल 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 तो यहाँ पे हम चेक कर रहे हैं कि हमारा मखन हमारी छाच बन गए है या नहीं तो छाच बन चुकी है और यह देखिए आप एक तम से ताजा ताजा मखन निकल गया है और छाच को हमने अलग कर दिया और मखन हमारा यह तैयार हो गया तो यह थी हमारी आज की रेसिपी आई होप आपको अच्छी लगी होगी तो यहाँ पे आज की रेसिपी का एंड करते ह हैं फिर मिलेंगे अपनी नेस्ट रेस्वी नेस्ट वीडियो में तब तक के लिए टेक क्यार एंड बावाई